एक बहुत ही खूबसूरत सा जंगल था। उस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल में ठंडी का मौसम आने ही वाला था। उस जंगल के सभी पक्षी ठंडी के मौसम के आने की तैयारियाँ कर रहे थे। उस जंगल में एक बहुत ही ईमानदार सी मीनू चिड़िया भी रहती थी। वे मीनू चिड़िया उस जंगल में अपनी सेब की फ़सल पर काम किया करती थी। बस वे मीनू चिड़िया जंगल के पक्षियों को सेब बेचकर ही अपना गुजारा किया करती थी। फिर एक दिन वे मीनू चिड़िया अपने एक सेब के दरख्त पर बैठी सोच रही होती है।
अरे हर साल की तरह इस बार भी मेरी ये सेब की फ़सल तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी हुई है और तो और जंगल के सभी पक्षी भी मुझसे ही सेब खरीदते हैं।
बस वे मीनू चिड़िया यही सोच रही होती है। इतने में जंगल के सभी पक्षी वहाँ पर आ जाते हैं।
अरे लाओ भाई मीनू चिड़िया, जरा मुझे कुछ सेब तो दे दो, मैं सेब से आज फ्रूट चाट बनाकर खाऊँगा।
अरे हाँ हाँ मीनू चिड़िया, मुझे भी कुछ सेब दे दो। तुम्हारे ये सेब तो बहुत ही ज़्यादा लाल लाल और बहुत ज़्यादा ताज़े लग रहे हैं।
अरे रंगीन पक्षी, सिर्फ़ आज ही थोड़ी, बल्कि मीनू चिड़िया के ये सेब तो सारा साल ही ताजे रहते हैं। पूरे साल कभी भी मीनू चिड़िया से सेब मांगने आओ तो मीनू चिड़िया के सेब ऐसे ही लाल और ताजे होते हैं। अरे अरे बस भाई पक्षियों, तुम लोग तो कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ किए जा रहे हो मीनू चिड़िया के सेब की। तुम एक काम करो, अब तुम मीनू चिड़िया को इतना सर पर मत चढ़ाओ, कहीं मीनू चिड़िया अपने इन सेब पर घमंड करने न लग जाए।
अरे कालू कौवे, सभी पक्षी मुझे अच्छी तरह से जानते हैं। उनको पता है कि मैं कभी भी घमंड नहीं करती हूँ। उन सब पक्षियों को पता है कि तुम ही अपनी चीज़ों पर घमंड करते हो।
हाँ कालू कौवे, वैसे ये मीनू चिड़िया ने बात तो बिल्कुल सही की है, तुम ही तो हो जो हर चीज पर घमंड करते हो अपनी।
हाँ कालू कौवे, तुम खुद बुरे हो, तुम खुद ही तो अपनी चीज़ों पर घमंड करते हो और तुम मीनू चिड़िया को ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल सकते हो।
बस अब वहाँ पर बैठे सारे ही पक्षी उस कालू कौवे पर हंसने लगते हैं। बस यही सब देखकर उस कालू कौवे को सभी पक्षियों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और उस कालू कौवे को ये सब अपनी बेइज्जती लग रही होती है। बस अब वे Kalu kauwa अपने मन ही मन में सोच रहा होता है।
आज इन सब जंगल के पक्षियों ने मेरी बहुत ज़्यादा बेइज्जती की है। मैं इन सब पक्षियों से अपनी बेइज्जती का बदला ज़रूर लूँगा।
बस फिर इतने में थोड़ी ही देर के बाद वहाँ पर एक बादल अपनी पूरी सेना को लेकर आ जाता है।
अरे वाह अच्छा ही हुआ जो जंगल के सारे ही पक्षी एक साथ मुझे यहाँ पर मिल गए हैं।
अरे बादल भैया, अब तो ठंडी का मौसम आने वाला है हमारे जंगलों में और आप ठंडी के मौसम में तो बिल्कुल भी बारिश नहीं करते हैं, फिर आप यहाँ पर?
हाँ हाँ मीनू चिड़िया, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, सर्दियों में तो हम बिल्कुल भी बारिश नहीं करने आते हैं, लेकिन इस बार की गर्मियों के अंदर हमारे अंदर बहुत ज़्यादा पानी जमा हो गया है, इसीलिए हम बहुत ज़्यादा तकलीफ में हैं। अब हमें एक दफ़ा तो तुम्हारे जंगल में बारिशें करनी ही पड़ेंगी।
अरे वैसे बादल भैया, अभी कुछ महीनों पहले ही तो हमारे इस जंगल में तूफानी बारिश हुई थी। अरे लेकिन अब कालू कौवे, इसमें बादल भैया की क्या गलती है? इस बार गर्मियाँ भी तो बहुत ज़्यादा पड़ी थी, जिसके कारण बादल भैया के अंदर काफ़ी ज़्यादा पानी जमा हो गया है और वो बहुत ज़्यादा तकलीफ में भी तो हैं। अब उन्हें पानी अपने अंदर से कहीं तो निकालना ही होगा ना। बस इसीलिए पक्षियों, मैं तो कहता हूँ हमें बादल भैया को बारिश करने से नहीं रोकना चाहिए यहाँ पर।
अरे लेकिन Kabootar, इसमें हम जंगल के पक्षियों का भी तो कोई कसूर नहीं है, हमारे ही जंगल में बारिश क्यों हो रही है?
अरे बादल भैया, आप अभी यहाँ से जाएं, क्योंकि ये कालू कौवा भी बहुत ज्यादा गुस्से में है, इसलिए अभी आप यहाँ से जाएं। कालू कौवे का भी बहुत मजाक बना है यहाँ पर, इसीलिए उसे थोड़ा गुस्सा है।
अच्छा अच्छा ठीक है पक्षियों, मैं अभी यहाँ से चला जाता हूँ, लेकिन बस मैं तो आप सब पक्षियों को बारिश का बताने के लिए ही आया था।
बस फिर ऐसे ही वे बादल भी वहाँ से चला जाता है और सभी पक्षी अपने अपने घरों को चले जाते हैं। अब दूसरी तरफ वे कालू कौवा अपने घर में बैठा सोच रहा होता है।
अरे वे बादल भैया तो हमारे जंगल में बारिश करने का बोल के चले गए हैं। अब बस जरूर कल ही हमारे जंगल में जोरदार बारिश हो जाएगी और वह मीनू चिड़िया तो इतनी तेज बारिश में सेब बेचने के लिए निकलेगी ही नहीं घर से बाहर। अब मुझे कुछ भी करके उस मीनू चिड़िया को कल सेब बेचने के लिए उसके घर से बाहर निकालना ही होगा। फिर जैसे ही मीनू चिड़िया बाहर आएगी तब बारिश में उसके सेब खराब हो जाएंगे। फिर मैं उस मीनू चिड़िया से पूछूंगा जब उसके खराब सेब जंगल का कोई भी पक्षी नहीं खरीदेगा। फिर जब मीनू चिड़िया का नुकसान हो जाएगा तभी तो मेरे दिल को आराम आएगा।
फिर अगले दिन उस कालू कौवे को पता होता है कि आज जंगल में बारिश ज़रूर होगी, तो बस वे कालू कौवा मीनू चिड़िया के घर पर आ जाता है।
अरे क्या हुआ कालू कौवे, तुम इतनी सुबह सुबह मेरे घर पर क्यों आ गए हो?
अरे हाँ हाँ मीनू चिड़िया, बस मैं तो तुम्हारे पास यही पूछने के लिए आया था कि सब ठीक तो है ना? आज तुम अपना सेब का ठेला लेकर जंगल में सेब बेचने के लिए क्यों नहीं आई हो?
अरे वो कालू कौवे, तुम्हें तो पता ही है कि आज जंगल में बारिश हो सकती है। कल बादल भैया बताकर तो गए थे, इसीलिए तो बस मैं अपने सेब लेकर बाहर नहीं निकल रही हूँ। कहीं बारिश हो जाए और बारिश में अगर मेरे सारे सेब खराब हो गए तो मेरा तो बहुत नुकसान हो जाएगा ना।
अरे मीनू चिड़िया, तुम्हें ये तो पता ही होना चाहिए कि ठंडी का मौसम आने वाला है। बादल भैया इतनी तेज बारिश नहीं करेंगे हमारे जंगल में। ठंडी के मौसम में अगर बारिशें होती भी हैं तो बहुत हल्की हल्की सी बारिशें होती है मीनू चिड़िया। इतनी तेज बारिश थोड़ी होगी कि उससे तुम्हारे ये सारे सेब खराब हो जाए। और तुम इस बारिश के चक्कर में आज अपने काम पर नहीं जाकर अपना बहुत बड़ा नुकसान कर रही हो मीनू चिड़िया। और वैसे भी मीनू चिड़िया, अब हम सब जंगल के पक्षियों को रोज तुम्हारे ये सेब खाने की आदत है। अब हम तुम्हारे ये सेब खाने के लिए दूसरे जंगल तक तो जाएँगे नहीं। जब तुम रोज हमारे जंगल में सेब बेचती हो तो तुम आज भी तो बेचो।
अरे हाँ हाँ कालू कौवे, तुम कह तो सही रहे हो, ऐसे तो सारे जंगल के पक्षी ही परेशान हो जाएंगे। बस मैं अभी ही आती हूँ जंगल में सेब बेचने के लिए।
बस फिर ऐसा कहकर वे Kalu kauwa तो वहाँ से चला जाता है और मीनू चिड़िया अपने सारे ताज़े सेब अपने ठेले पर रखकर जंगल में उन्हें बेचने के लिए निकल जाती है और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें लगाने लगती है।
आ जाओ भाई आ जाओ पक्षियों, ताजे ताजे से सेब ले लो, आ जाओ भाई आ जाओ जल्दी जल्दी।
बस फिर अब मीनू चिड़िया की आवाज़ सुनकर जंगल के सभी पक्षी मीनू चिड़िया से सेब लेने के लिए आ जाते हैं। बस फिर तभी अचानक से वहाँ पर जंगल में काले काले से बादल आ जाते हैं और अचानक से ही उस जंगल में बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश शुरू हो जाती है।
अरे पक्षियों, ये तो बहुत ही ज्यादा तेज बारिश हो गई है। चलो अब जल्दी से किसी पेड़ के नीचे चलते हैं।
हाँ हाँ पक्षियों, चलो चलो जल्दी चलो, ठंडी का मौसम भी आने ही वाला है और ऊपर से ये इतनी तेज बारिश भी शुरू हो गई है। इस बार तो बहुत ज्यादा तेज सर्दियाँ पड़ेंगी।
अरे पक्षियों, मैं आप सबके साथ दरख्त के नीचे नहीं आऊंगी, मेरे ये सारे सेब खराब हो रहे हैं, मेरा बहुत नुकसान हो रहा है, इसीलिए अब मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। अरे मीनू चिड़िया, तुम अभी कुछ भी नहीं कर सकती हो, तुम अभी हमारे साथ चलो दरख्त के नीचे, वरना इतनी तेज बारिश में भीगोगी तो तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी।
अरे पक्षियों, क्या आप सब ऐसे ही बातें करते रहेंगे या फिर दरख्त के नीचे चलेंगे भी?
बस फिर अब वे सभी पक्षी एक पेड़ के नीचे आ जाते हैं। अब मीनू चिड़िया बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रही होती है। बस फिर अब ऐसे ही कुछ ही देर के बाद उस जंगल में अब बारिश रुक जाती है। सभी पक्षी अब उस पेड़ के नीचे से बाहर आ जाते हैं।
दूसरी तरफ अब उस मीनू चिड़िया के सारे फल भी उस बारिश की वजह से ख़राब हो जाते हैं।
अरे ये सब क्या हो गया है? मेरा इतना बड़ा नुकसान हो गया है, मैं क्या करूं, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है।
बस ऐसे ही वे मीनू चिड़िया रो रही होती है और यही सब देखकर वे Kalu kauwa बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है अपने मन ही मन।
अरे मीनू चिड़िया, मेरे पास एक उपाय है। देखो बारिश इतनी तेज भी नहीं हुई है, तुम्हारे काफी सारे फल अभी ठीक हैं और वैसे भी ज्यादा खराब नहीं हुए हैं तुम्हारे ये सेब। अब तुम एक काम करो, इन सब सेब का शरबत बनाकर बेचो तुम जंगल के पक्षियों को, क्योंकि ऐसे तो अब ये सेब कोई भी नहीं खरीदेगा।
अरे हाँ, ये Kabootar ठीक कह रहा है, ऐसे तो तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छा हो जाएगा। जहाँ जहाँ से तुम्हारा सेब खराब है तुम वहाँ से उसे काट कर अलग कर देना, बाकी तुम सब सेब का शरबत बनाकर हमें बेच देना।
अरे हाँ हाँ मीनू चिड़िया, वैसे भी हम सब जंगल के पक्षियों को सेब का शरबत पिए हुए काफी ज्यादा दिन हो गए हैं।
ये सब कुछ देखकर वे Kalu kauwa अपने मन ही मन सोचने लगता है।
लो भाई, इन सब पक्षियों ने तो मेरा सारा प्लान ही चौपट कर दिया है। अब तो मुझे भी इस मीनू चिड़िया से शरबत लेना पड़ेगा।
अरे वाह पक्षियों, ये तो आप सबने बहुत ही अच्छा सोचा है। इससे मेरे फल भी ज़ाया नहीं होंगे और आप सबको शरबत भी मिल जाएगा।
बस अब वे मीनू चिड़िया सभी पक्षियों को सेब का शरबत बनाकर देने लगती है। सभी पक्षी भी मीनू चिड़िया का शरबत मज़े ले लेकर पिया करते थे। बस इसी तरह मीनू चिड़िया का नुकसान भी नहीं होता है और अब सब कुछ ठीक हो जाता है। ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। उस जंगल के सभी पक्षी एक दूसरे पर बहुत ही ज़्यादा भरोसा किया करते थे। उस जंगल में एक मीनू चिड़िया भी रहा करती थी। मीनू चिड़िया के घर के बाजू में ही एक Kalu kauwa भी अपने घर में रहा करता था। वे मीनू चिड़िया और वे Kalu kauwa, वे दोनों ही बहुत ही पुराने और बहुत ही ज़्यादा अच्छे दोस्त थे। वे दोनों एक दूसरे पर बहुत ही ज़्यादा भरोसा किया करते थे। कालू कौवे और मीनू चिड़िया की बहुत ही अच्छी दोस्ती थी। बस इसी कारण वे दोनों ही जंगल में बिरयानी बनाकर बेचा करते थे। एक दिन मीनू चिड़िया और Kalu kauwa अपनी बिरयानी की दुकान पर बैठे होते हैं, तभी सारे ही जंगल के पक्षी वहां पर आ जाते हैं।
अरे लाओ भाई मीनू चिड़िया और कालू कौवे, अब जरा हम सब पक्षियों को भी तुम लोग अपनी बिरयानी तो खिलाओ।
जी जी पक्षियों, बस हम लोग अभी ही आप सभी पक्षियों को बिरयानी खिला देते हैं। अरे लेकिन हाँ, कालू कौवे और प्रिया कौवे, मुझे आप दोनों से कुछ बात भी करनी थी।
हाँ हाँ भाई पूछो, क्या पूछना है रंगीन पक्षी? हम तुम्हारी बात का जवाब ज़रूर देंगे।
अरे तुम दोनों ना जाने कितने सालों से ही अपना काम एक साथ ही कर रहे हो। तुम लोगों ने अपना काम अलग करने के बारे में क्यों नहीं सोचा? अरे रंगीन पक्षी, तुम ऐसी बात क्यों कर रहे हो? देखो वैसे ही हमारा धंधा कितना अच्छा चल रहा है, हमें अपना कारोबार अलग अलग करने की ज़रूरत नहीं है।
अरे लेकिन कालू कौवे, मीनू चिड़िया, ये रंगीन पक्षी बिल्कुल ठीक कह रहा है। देखो, हम लोगों ने माना कि तुम लोग बहुत ही अच्छे दोस्त हो, लेकिन अगर आगे जाकर कभी तुम लोगों की लड़ाई हुई तो उस लड़ाई का असर तो तुम्हारे कारोबार पर भी पड़ जाएगा।
हाँ लेकिन वैसे मीनू चिड़िया और कालू कौवे, तुम दोनों की दोस्ती तो बहुत ही अच्छी है। ऐसा देखकर तो नहीं लगता है कि कभी तुम दोनों की दोस्ती के बीच ये लड़ाई भी हो सकती है।
अरे हाँ हाँ मिट्ठू तोते, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, हमारी दोस्ती तो कभी भी खत्म नहीं हो सकती है।
हाँ पक्षियों, आप लोग चिंता मत कीजिए, ना ही हमारे बीच कभी लड़ाई होगी और ना ही कभी हमारा काम अलग होगा। अच्छा अच्छा, चलो ठीक है ठीक है, हम भी देख लेंगे कि तुम्हारी दोस्ती कब तक चलती है।
बस ऐसे ही वे कबूतर कालू कौवे की दोस्ती से जलने लगता है। वे कबूतर मीनू चिड़िया को अपना बहुत ही अच्छा दोस्त बनाना चाहता था। बस अब फिर वे कबूतर अपने घर में बैठा सोच ही रहा होता है।
अरे अब मुझे कुछ ऐसा करना होगा जिससे वे कालू कौवे और मीनू चिड़िया का दिल आपस में खराब हो जाए। अब मैं एक काम करता हूँ कि मैं कालू कौवे के करीब जाता हूँ और उससे बहुत ही अच्छी दोस्ती कर लेता हूँ। इससे वे कालू कौवा मेरे करीब आ जाएगा और उस मीनू चिड़िया को लगेगा कि वे कालू कौवा बदल गया है और वो अब मेरी जगह कबूतर को अपना एक अच्छा दोस्त मानता है। इसीलिए बस ये सब देखकर तो वे मीनू चिड़िया ज़रूर उस कालू कौवे से नाराज़ हो जाएगी। और फिर बस जैसे ही कालू कौवे और मीनू चिड़िया की दोस्ती ख़त्म हो जाएगी, जब मीनू चिड़िया अकेली होगी तो मैं मीनू चिड़िया से जाकर दोस्ती कर लूँगा और उस कालू कौवे को छोड़ दूँगा।
बस फिर ऐसे ही यही सोचकर वे कबूतर अगली रात कालू कौवे के घर में आ जाता है।
अरे कबूतर, आज तुम इतनी रात को मेरे घर पर, सब खैरियत तो है? अरे नहीं नहीं कालू कौवे, बस मैं तो ऐसे ही तुम्हारे साथ थोड़ा वक्त गुजारना चाहता हूँ। अगर तुम काम नहीं कर रहे हो अभी कुछ तो हम क्या चलकर बाहर जंगल में बैठ सकते हैं कहीं? हाँ हाँ चलो चलो कबूतर, चलते हैं कहीं जंगल में जाकर बैठते हैं।
बस फिर वे दोनों जंगल में एक पेड़ पर आकर बैठ जाते हैं।
अरे कालू कौवे, क्या कभी मीनू चिड़िया ने ऐसे तुम्हारे साथ आकर कभी तुमसे बैठकर बातें की हैं?
अरे नहीं नहीं Kabootar, बस हम दोनों काम करके बहुत ही ज्यादा थक जाते हैं, इसीलिए हम लोग बाद में नहीं मिलते हैं। बस जब हमारे पास काम होता है तभी हम एक साथ मिलते हैं।
पर लेकिन कालू कौवे, मुझे तो लगता है कि वे मीनू चिड़िया सिर्फ तुमसे काम की वजह से ही दोस्ती रखती है, वे सिर्फ तुम्हारा फायदा उठा रही है।
अरे नहीं भाई नहीं Kabootar, वह मीनू चिड़िया बिल्कुल भी ऐसी नहीं है।
लेकिन वैसे कालू कौवे, मैं सोच रहा था कि तुम अब उस मीनू चिड़िया को एक बार आजमा कर देखो।
अरे लेकिन पर मैं ऐसा क्या करूं जिससे मैं मीनू चिड़िया को आजमाऊं?
तुम उसे अपना काम अलग करने का बोलो, अगर वो मान जाए तो ठीक है, अगर वो मना करे तो तुम समझ जाना कि वे मीनू चिड़िया सिर्फ तुम्हारा फायदा उठा रही है।
अच्छा फिर ठीक है Kabootar, अब कल ही मैं उस मीनू चिड़िया से इस बारे में बात करूंगा।
फिर अब अगले दिन मीनू चिड़िया और Kalu kauwa वे दोनों अपनी बिरयानी की दुकान पर आ जाते हैं।
अरे मीनू चिड़िया, आज मुझे तुमसे एक बात करनी थी।
हाँ हाँ कालू कौवे, बोलो बोलो, तुम्हें मुझसे क्या बात करनी है?
अरे मीनू चिड़िया, मैं ये सोच रहा था कि अब हम दोनों अपनी अपनी दुकान अलग अलग कर लें, इससे हम दोनों का ज्यादा मुनाफा होगा और हम तरक्की भी ज्यादा करेंगे।
कालू कौवे की ये बात सुनकर मीनू चिड़िया सोचने लगती है।
अरे अगर मैं अभी कालू कौवे को हाँ कर दूंगी तो ना ही हम दोनों अब रोजाना फिर मिल सकेंगे और ना ही हमारी बात होगी, और तो और इस तरह से हमारी दोस्ती में भी बहुत ही ज्यादा दूरियां आ जाएंगी। अब मैं एक काम करती हूँ, मैं इसे मना ही कर देती हूँ।
अरे क्या हुआ मीनू चिड़िया, तुम इतनी देर से क्या सोच रही हो?
अरे कालू कौवे, मैं सोच रही थी कि हम लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं, हम अपना काम बिल्कुल भी अलग नहीं कर सकते हैं। बस मेरे पास वजह भी नहीं है कि मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ।
अच्छा अच्छा चलो ठीक है फिर मीनू चिड़िया, अगर तुम ऐसे ही चाहती हो तो हम अपना काम अलग नहीं करते हैं।
बस अब वे Kalu kauwa उस मीनू चिड़िया को गलत समझने लगता है और Kabootar के पास आ जाता है।
अरे Kabootar, मैं तुम्हें क्या बताऊं, उस मीनू चिड़िया ने तो काम अलग करने से मना कर दिया है।
देखा कालू कौवे, मैं तुम्हें कहता था ना, वे मीनू चिड़िया सिर्फ तुम्हारा फायदा उठा रही है और वह मीनू चिड़िया तो तुम्हें बिल्कुल वक्त भी नहीं देती है। अब बस मैं तो तुम्हें यही कहूँगा कि अब तुम अपना काम उस मीनू चिड़िया से अलग कर लो।
हाँ Kabootar, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, अब मैं तुम्हारी इस बात को जरूर सोचूंगा।
हाँ हाँ ठीक है कालू कौवे, और हाँ, अब मैं भी तुम्हारे साथ हूँ हमेशा, ये याद रखना तुम।
अब वे Kalu kauwa उस Kabootar पर मीनू चिड़िया से भी ज़्यादा भरोसा करने लगता है। उस कालू कौवे को लगता है कि वे Kabootar उसका मीनू चिड़िया से भी ज़्यादा अच्छा दोस्त है। बस अब ऐसे ही वे Kalu kauwa मीनू चिड़िया को तो बहुत ही ज़्यादा गलत समझने लगता है। बस फिर अगले दिन वे Kalu kauwa अब मीनू चिड़िया के पास आ जाता है।
अरे मीनू चिड़िया, बस अब आज से मैं तुम्हारे साथ काम नहीं करूँगा। अब मुझे तुम्हारी असलियत का पता चल गया है।
अरे क्या हुआ कालू कौवे, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा।
अरे बस मीनू चिड़िया, मैं तुम्हें यहाँ पर यही बताने आया था कि अब मैं तुम्हारे साथ दोस्ती भी नहीं रखूँगा और तुम्हारे साथ काम भी नहीं करूँगा।
ऐसा कहकर वे Kalu kauwa वहाँ से चला जाता है और मीनू चिड़िया अब उदास होकर अपने घर में आ जाती है। मीनू चिड़िया को उदास देखकर Kabootar मीनू चिड़िया के घर में उसके पास आ जाता है।
अरे मीनू चिड़िया, क्या हुआ? आज तुमने अपनी दुकान क्यों नहीं खोली?
अरे कालू कौवे, बस मैं तुम्हें क्या बताऊँ कि मैंने आज अपनी दुकान क्यों नहीं खोली है।
बस फिर ऐसे ही वे मीनू चिड़िया Kabootar को सारी बात बता देती है।
अरे मीनू चिड़िया, छोड़ो पुरानी बातों को, अब तुम मुझसे दोस्ती कर लो और भूल जाओ उस कालू कौवे को। मैं तुम्हारे साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूँगा जैसा कि उस कालू कौवे ने किया है।
अरे नहीं Kabootar, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकती हूँ। भले ही वे Kalu kauwa किसी को भी अपना दोस्त बनाए या कुछ भी करे, पर हाँ मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूँगी। बस मैं सिर्फ उसका इंतजार करूँगी।
बस फिर इसी तरह उस Kabootar को अपनी चाल से कुछ भी हासिल नहीं होता है। वे मीनू चिड़िया से उस कालू कौवे को अलग करना चाहता था और मीनू चिड़िया से खुद ही दोस्ती करना चाहता था। बस इसी तरह वे मीनू चिड़िया उस Kabootar को मना कर देती है। अब वे Kabootar अपने घर में आ जाता है और अब दूसरी तरफ वे मीनू चिड़िया बहुत ही ज़्यादा अकेली हो जाती है। अब वे मीनू चिड़िया बिरयानी भी बनाकर नहीं बेचा करती थी। अब धीरे धीरे वे Kabootar भी कालू कौवे के पास जाना छोड़ देता है। एक दिन Kalu kauwa Kabootar के पास आ जाता है।
अरे Kabootar, तुमने तो मुझसे कहा था कि तुम मुझसे रोज मिला करोगे, पर तुम तो बिल्कुल भी मुझसे रोज नहीं मिलते हो।
अब वे Kabootar सोचने लगता है कि मैं इस कालू कौवे से भी दोस्ती ख़त्म कर देता हूँ, क्योंकि मीनू चिड़िया भी तो मुझसे बात नहीं कर रही है।
अरे कालू कौवे, मैं तुमसे बिल्कुल भी दोस्ती नहीं रखना चाहता। मैं तो मीनू चिड़िया से दोस्ती करना चाहता था। अब तुम यहाँ से चले जाओ। अरे Kabootar, ये क्या कह रहे हो?
अब तुमने मुझे ये धोखा देकर बिल्कुल अच्छा नहीं किया है, मैं जा रहा हूँ यहाँ से।
फिर अब वे Kalu kauwa वहाँ से मीनू चिड़िया के घर में आ जाता है।
अरे कालू कौवे, आज तुम इतने दिनों के बाद यहाँ पर कैसे?
अरे मीनू चिड़िया, तुम मुझे एक बात बताओ, क्या तुमने कोई नया दोस्त बना लिया है?
नहीं नहीं कालू कौवे, मैं तो ऐसा करने के बारे में सोच भी नहीं सकती हूँ।
अरे फिर मीनू चिड़िया, बस तुम मुझे माफ कर दो, मैं उस Kabootar की बातों में आ गया था। बस अब तुम मुझे माफ करो और मुझसे दोबारा से दोस्ती कर लो।
बस फिर वे Kalu kauwa मीनू चिड़िया को उस Kabootar की सारी चाल बता देता है।
अरे कालू कौवे, अब अगर तुम दोबारा से किसी की बातों में नहीं आओगे तो फिर मैं तुम्हें माफ़ कर देती हूँ।
हाँ हाँ मीनू चिड़िया, अब मैं दोबारा किसी पक्षी की बातों में आकर तुमसे दोस्ती बिल्कुल भी खत्म नहीं करूँगा।
बस फिर अब वे दोनों दोबारा से अच्छे दोस्त बन जाते हैं और दोनों एक साथ फिर से काम करने लगते हैं।